असलाम वालेकुम फ्रेंज वेलकम टू माई यूटूब चेनल एसे पीजन्स तो गैसी ये भारगिन भाई के कबूतरों का पार्ट टू है और इनके अंदर हम मकवे काली आखो के कल सीरे और गेहरे छापदार कबूतरों का सोप करवाएंगे तो वीडियो में लास्ट तक रहिएगा और कबूतर कैसे लगे वो कमेंट में जरूर बताइगा और अगर अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए और अगर हमारे चैनल पर नहीं आए है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अब मैं आपको जल और इनका कोई जवाब नहीं, इनकी कलर देखिए, इनकी खुबसूरती देखिए, एकदम कद्दा वर साइज में जोड़ा लगाया हुआ है, और एकदम बहुती बढ़िया जोड़ा है, रसनली कि मेरे को तो बहुती पसंद आई ये कबुतर, और अब मैं आपको सबसे पहले तो मेल की आख का सोब करवाऊंगा, उसके बाद फिमेल की और पुरा जोड़ा छोड़ के दिखाऊंगा, तो वीडियो में बने रही है, और ये देखिए गाईज, ये है मेल की आख, और एकदम काली आख, और इनका कलर देखिए, चोंच का और पलक का, एकदम बहुती या, भरगिन भाई ने चोड़ा भी एकदम परफेक्ट लगाया हुआ है, और ये आप देख रहे हैं, बारगिन भाई का कबूतर जो गुजराच सापर से है, राजकोट से 10-15 किलो मेटर दूर है, और अब मैं आपको फिमेल की आख का सोब करवाता हूँ, और ये देखिए ये है फिमेल की आख, जो मेल के साथ लगाई हुई फिमेल है, उनकी आख का सोब में आप सभी भाईयो को करवा रहा हूँ, और ये देखिए ये पानी वाल याख दीख रही है मेरे को, और ये देखिए आप, ये फिमेल थोड़ी सी मेल से छोटे वजुद में लगाई भी है, तक कि पठे बहुती बढ़िया निकले, ये देखिए आप, इनकी खुबसूरती देखिए, ये देखिए आप मुंडी का कलर देखिए, बहुती बढ़िया, और कमेंट में जरूर बताए का कबुतर केसे लगे, और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइ जोड़ा छोड़ के दिखा दाऊं, और ये देखिए गाईस, ये है पूरा जोड़ा, और ये देखिए इनकी खुबसूरती देखिए, इनका वजुद देखिए, और ये देखिए गंडे लिए हुए है, ये देखिए आप, और इनमें मेरे को कहीं कहीं जलक राजस्थानी कबूतरों की भी आ रही है और यह देखिए मेल देखिए एकदम कद्दावर साइज में लगाया हुआ है भूगिन भाई ने बहुती बढ़िया क्या कहने इनके जितनी तारीफ की जाए उतनी कम है और अब मैं आपको एक जोड़े का और भी सोक करवाता हूं और यह देखिए गाईस यह दुसरी जोड और अब मैं आपको आखवगेरे का सोक नहीं करवाऊंगा क्यूंकि यह सारी एकी नसले और एक दो जोड़े से बने हुए कबूतर है इसलिए मैं आपको छोड़के ही कबूतर सारे दिखा दूँगा और भारगिन भाई यह ब्रीड परणी चालो के कबूतर है और यसे कबूतर जिस किसी भी भाई के पास है मेरा तो इतना ही केना एक आप यह कबूतर को संबाल कर रखिए क्योंकि यह कबूतर आपके जाके दिखने को भी नहीं मिले कि यह नसल बहुती कम हो चुकी है और अब मैं आपको तिसरी जोड दीख कनी के ही पठे हैं यह सारे और यह देखिए आप यह कलर देखिए और वजुद देखिए आप इन कबूतर हो का एकदम उड़ान के माविक मुताबित बनाए हुए है और इनका कोई जवाब नहीं यह देखिए आप यह कलर कोमबिनेशन देखिए बहुती बढ श्राइबarta और अब मैं आपको सारे कबूतर एक साथ छोड़ के दिखाऊंगा और अगर अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किये तो लाइक कर दीजिए और अगर हमारे चैनल पर नहीं आये है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और ये देखें गाईश यह है फुल फैमेली इक की जोड़े से बने हुए सारे कबूतर इनमें देखें गेहरे कलसिरे भी मिल जाएगे आपको छापदार कबूतर भी दिखने को मिल जाएंगे बहुती बड़िया कॉंबिनेशन सारे कबूतरों का यह देखिए इखी कलर में सारे कबूतर निकले हुए है और कबूतर कैसे लगे यह जरूर बताएगा कमेंट में और यह देखिए आप ऐसे कबूतर अब दिखने को भी नहीं मिलते है और इस तरह से नसलोगों कोई अब रखता भी नहीं है जाया ही कर देते हैं लोग यह देखिए आप और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्रेब कर दीजिए और अब हम मिलते हैं आपको दिशरे वीडियो में फिलाल के लिए इतना ही ठैंक्स पर वचिंग दिस वीडियो